स्टाप्लस के शो ये है चाहते में अब आने वाला है एक नया ट्विस्ट जहाँ पर बहुत जल्द सारांश और प्रेशा के रिष्टे का सच रूद्र को पता चल जाएगा कि सारांश की असली मा प्रेशा है ही नहीं वेल अहाना इस पूरे ड्रामे को रूद्राक्ष के सामने ऐसे क्रियेट करेगी जसे प्रेशा ने रूद्रा को धोखा दिया हो और इसी वज़ा से पिचारी प्रेशा अपने डिफेंस में तब कुछ कह नहीं पाएगी और वो ये भी नहीं चाहती कि सारांश पर इस बात का गलत असर पड़े इसी वज़ा से प्रेशा फिलहाल रूद्रा के सामने चुप रहेगी और अहाना जो भी इल्जाम प्रेशा पर लगाएगी उन्हें एकसेट करती रहेगी ये सब कुछ देखते हुए अब रूद्र को प्रेशा पर बहुत गुस्सा आएगा कही ना कहीं रूद्र को प्रेशा से नफरत होने वाली है कि आखिर क्यों प्रेशा ने हर कदम पर रूद्र से जूट बोला जबकि वो तो उसकी हर बात को एकसेट करने के लिए उस पर भरोसा करने के लिए तैयार था लेकिन रूद्र अब पर लातों के आगे पूरी तरह मजबूर है वहीं ये सारे ड्रामे चल रहे होंगे और दूसरी ओर होगी एंट्री राजीव की बिल्कुल सही सुना आपने कि ये एक गेम चेंजर साबित हो सकता है रूद्र और प्रेशा के लिए राजीव का आना कहीं ना कहीं प्रेशा औ राजीव का इलाजस होस्पिटल में चल रहा है इस बात का पता अब प्रेशा को बहुत जल्द चलने वाला है और इस तरह से राजीव का आना रूद्राक्षर प्रेशा के मिलन की घड़ी साबित हो सकती है तो इंतजार रहेगा सीरियल ये है चाहते में आने वाले इन सभी को देखने का राजीव की एंट्री के बाद कैसे बदलती है रूशा की जिंदगी जानने के लिए थोड़ा सा इंतजार बाकी है